हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो EVS का मैं आपको चैप्टर वाइज टॉपिक करवा रहा था, जिसमें हम अपना अध्ययन फोर यानी कि अध्ययन चार हमने स्टार्ट कर दिया था, चमकते सितारे यानी कि rising stars, जिसका मैं आपको पहला पार्ट करवा चुका था। इंपॉर्टेंट फोर्टी टू फिफ्टी पॉइंट्स मैंने आपको बताया था, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले थे। अगर आपने वीडियोज़ देखी है तो ठीक है, नहीं देखी है तो मैंने आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो। आज हम बात करेंगे उससे आगे वाले यानी कि भाग दो के बारे में। आज हमारा ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था कि कल्पना चावला किस प्रकार से अपने चमकते सितारों में, या सुनीता विलियम्स या आपके नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो कि 20 जुलाई 1969 में उन्होंने अपना क्या करा था, चांद पर कदम रखा था या चांद पर वो उतरे थे। तो इस प्रकार के मैंने आपको डेट्स इंपॉर्टेंट बताए थे और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए थे। तो आज हम बात करेंगे उससे आगे। पहला पॉइंट यानी क्या बोल रखा है, तारे ज़्यादातर रात में ही दिखते हैं। क्यों? क्योंकि देखो दिन में जो सूर्य का प्रकाश होता है ना, वो ज़्यादा होने के कारण दिन में दिखाई नहीं देते हैं। नहीं तो दिन में भी तारे दिखते हैं, लेकिन सूरज की रोशनी इतनी तेज होती है कि दिन में तारे नहीं दिख पाते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन एक बार पूछा गया था। तो सूर्य के प्रकाश के ज़्यादा होने के कारण दिन में तारे नहीं दिखते हैं। वह रात में सूरज दूसरी दिशा में पृथ्वी की घूर्णन के कारण दिखाई देते हैं या दिखते हैं, क्योंकि पृथ्वी दूसरी तरफ चला जाता है तो रात में अंधेरा हो जाता है, तो वहाँ पर चांद की तारों की रोशनी सूरज की रोशनी से ज़्यादा हो जाती है, इसलिए रात में दिखाई देते हैं। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष में बालों को कंघी की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे कि मैंने आपको बताया था, अंतरिक्ष में जब गई थी पहली बार सुनीता विलियम्स, वो कौन थी? तो सबसे पहली ऐसी महिला थी भारत की जो कि आप वहाँ पर पृथ्वी में छः महीने से ज़्यादा रही थी वो। ओके, तो वहाँ पर उन्होंने कुछ वीडियोस बनाकर सेंड करी थी, क्योंकि जो आप पृथ्वी के बाहर जाते हो यानी कि अंतरिक्ष में जाते हो तो वहाँ पर किसी भी प्रकार की कंघी करने की बालों में ज़रूरत नहीं होती है। बाल हमेशा इधर उधर खड़े रहते हैं, क्योंकि बाल हमेशा खड़े रहते हैं। चल पाना हर समय, यानी वहाँ पर जो होता है चल पाना हर समय नहीं कर पाते। अंतरिक्ष में क्या करना होगा, वहाँ पर चलने इधर से उधर जाने के लिए वो तैरते रहना होता है। ओके, वहाँ पर एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए तैर के जाना होता है, मतलब जैसे आप पानी में तैरते हो ना उस प्रकार से। हल्का सा मिसप्रिंट हो गया, कोई बात नहीं, यहाँ पर लिख रही है चलना, चल पाना हर समय करते रहना अंतरिक्ष में होता है, मतलब वहाँ पर चलना मुमकिन नहीं होता है। मैं बता देता हूँ, हल्का सा मिसप्रिंट है, कोई बात नहीं। वहाँ पर चल पाना मुश्किल है। अंतरिक्ष में इधर से उधर जाने के लिए क्या करना पड़ता है, एज ए तैरना पड़ता है, जैसे आप पानी में रहते हो ना उस प्रकार से सेम होता है। ओके, नेक्स्ट है आपका अंतरिक्ष से केवल समुद्र, यहाँ पर भी समुद्र हल्का से मिसप्रिंट है, कोई बात नहीं, समुद्र में ज़मीन ही दिखती है, अलग अलग देश नहीं। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि अंतरिक्ष में से केवल समुद्र और ज़मीन ही दिखते हैं, अलग अलग देश नहीं। जैसे कि आपके पार्टीशन रशिया अलग है, फिर अलग से अमेरिका है, अलग से फिर आपका इंडिया है, चाइना है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, आपके अलग अलग जो देश हैं इस प्रकार से अंतरिक्ष से नहीं दिखाई देते हैं। केवल अंतरिक्ष से क्या दिखाई देता है, जो हरा वाला भाग है वो ग्रीन दिखाई देगा, जो मैदानी भाग है वो भूरा दिखाई देगा, और जो पानी वाला भाग है वो नीला दिखाई देगा। तो ये आपके तीन चार प्रकार के रंग में ही दिखाई देता है अंतरिक्ष से, आपके अलग अलग देश या अलग अलग बाउंड्रीज वहाँ से नहीं दिखता है। ओके, नेक्स्ट है आपका चांद से जुड़े त्यौहार। तो चांद से जुड़े कुछ त्यौहार है, जैसे कि आपका रमज़ान है, ईद है, या फिर आपका थोड़ा जैसे आप बोल सकते हो करवा चौथ भी आपका ईद से ही जुड़ा हुआ त्यौहार है। तो कुछ आपके चांद से जुड़े त्यौहार है, तो डायरेक्टली आपसे पूछ लिया जाता है कि वो सारे बताइए जो चांद से जुड़े हुए आपके त्यौहार है। नीचे आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, जिसमें से आपका एक गलत होगा या फिर एक सही होगा, वो चुनने के लिए बोला जाएगा आपको। ओके, तो ध्यान रखिएगा इन चीज़ों को। नेक्स्ट है टूटता तारे में उपग्रह का इस्तेमाल टीवी मौसम की जानकारी के लिए करते हैं। टूटता तारा उल्का पिंड वह होता है जो पृथ्वी के वायुमंडल में आते ही जल जाता है। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पर काफ़ी बार पूछा जा चुका है। तो टूटता तारा क्या कहलाता है, वो उपग्रह के इस्तेमाल टीवी और मौसम की जानकारी के लिए करते हैं। और टूटता तारा उल्का पिंड वह होता है जो पृथ्वी के वायुमंडल में आते क्या कर जाता है, उसमें आग लग जाती है। नेक्स्ट है ध्रुव तारा उत्तर दिशा में स्थित दिखाई देता है। का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछली बार आपका डीएसएसबी में पूछा गया था। तो ध्रुव तारा आपकी कौन सी दिशा में दिखाई देता है, तो उत्तर की दिशा में दिखाई देता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, क्या पता इससे पहले भी क्वेश्चन आपसे ये वाला पूछे दोबारा रिपीट हो जाए। ओके, और ध्यान रखिएगा जो मैंने आपको सुनीता विलियम्स की बात बताई थी, तो सुनीता विलियम्स से कुछ रिलेटेड आपके क्वेश्चंस और भी हो सकते हैं। जैसे कि वो जब अंतरिक्ष में गई थी तो उन्होंने क्या करा था, कुछ अलग से अपने चित्र भेजे थे, जैसे कि पाँव पर ज़मीन ना टिकने का चित्र, खाना उड़ने का चित्र, बाल खड़े होने का चित्र, यान के बाहर सुनीता का चित्र दिखाया गया था। तो अलग अलग डेट में दिखाया गया था। अब तक कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, अगर पूछा जाएगा, वैसे मुश्किल है, पूछा जाएगा तो मैंने लास्ट वाली जब पिछली बार करवा रहा था उस टाइम मैंने आपको बताई थी। जैसे कि पाँव से ज़मीन पर जब नहीं टिका था उनका ग्यारह बारह दो हज़ार छः का चित्र था वो, उसी दिन ग्यारह बारह दो हज़ार छः का खाना उड़ने का चित्र था, दो दिन बाद यानी कि तेरह तारीख का बाल खड़े होने का चित्र था। इंपॉर्टेंट ऐसे चित्र आपसे क्वेश्चन वैसे तो पुटअप नहीं हुआ और नहीं होगा ही, बस आपसे पूछा जाएगा कि कौन थी पहली महिला है, तो नाम ध्यान रखिएगा आप उनका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रखा आइजक एसिमो, ध्यान रखिए एक व्यक्ति का नाम है, द्वारा लिखी गई एक पुस्तक है how we found the earth is round. उन्होंने एक पुस्तक लिखी गई थी, इसमें बताया गया था कि सदियों से इंसानों ने पृथ्वी के बारे में क्या-क्या सोचा है। तो देखिए यहाँ पर सर्दियों हो गया, सदियों होना चाहिए था, ज़्यादा ही मिसप्रिंट हो रखा है इसमें, कोई बात नहीं, सर्दियाँ नहीं होना, सर्दियाँ नहीं होना चाहिए, सदियों से इंसानों ने पृथ्वी के बारे में क्या-क्या सोचा है इसके बुक में लिखा है। बुक का नाम क्या है आपका कि how we found the earth is round, उनमें लिखा हुआ है आइजैक एस्मिमो के द्वारा ये बुक लिखी गई थी। तो पुस्तक के द्वारा पूछा जा सकता है किस किसके द्वारा पुस्तक लिखी गई थी, तो काफ़ी बार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्राज़ील और अर्जेंटीना, अगर आपसे पूछा जाए ये ग्लोब की किस दिशा में है, तो ये ग्लोब के नीचे वाली दिशा में स्थित है आपका। ओके, नेक्स्ट है, अंतरिक्ष में पानी एक जगह नहीं टिकता है, वह बुलबुलों की तरह इधर उधर उड़ता फिरता है। कहने का तात्पर्य है, जैसा अगर आप पानी में जाते हो तो पानी में एक पानी का, या फिर आपने देखा होगा कि आप जो वो नहीं आती बच्चों के लिए फुलाने वाले, वो क्या कहते हैं, छोटे छोटे से फूंक मारते हैं तो बैलून से निकलते, छोटे छोटे वो निकलते हैं। तो उसी तरीके से अंतरिक्ष में आपके पानी का जो होता है वो उसी तरीके से बुलबुले इधर उधर फैलते रहते हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं, वो एक जगह टिकता नहीं है। तो उसी के बारे में जो अंतरिक्ष में गई थी सुनीता विलियम्स, उन्होंने बोला भी था ये पानी इधर उधर उड़ता है। वो अपने आप को शरीर को साफ रखने के लिए क्या करती थी, वो जो पानी उड़ता था इधर उधर तो कपड़े को गीला करके अपने शरीर या अपने चेहरे को पोंछती थी। ओके, तो इसलिए कहा गया है अंतरिक्ष में पानी एक जगह नहीं टिकता है, बुलबुलों की तरह इधर उधर उड़ता फिरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धरती पर गुरुत्वाकर्षण से ही हम पृथ्वी पर टिके हुए हैं, यानी ग्रेविटेशनल जो फोर्स होता है, गुरुत्वाकर्षण होता है, उसी के कारण हम पृथ्वी पर टिके हुए हैं, नहीं तो हम भी अंतरिक्ष की तरह इधर उधर उड़ रहे होते। तो काफ़ी बार पूछा जा चुका है question, as a basic question है, तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका बछेंद्री पाल, ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। बछेंद्री पाल एक गढ़वाल की नाकुरी गाँव के रहने वाली है। उन्होंने क्या करा था, उन्नीस सौ चौरासी में इन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने हेतु चुना गया था। कब, इंपॉर्टेंट कुछ डेट है, जैसे कि 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को दिन में एक बजकर सात मिनट पर अट्ठासी अड़तालीस, कितनी होगी माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई, अट्ठासी अड़तालीस, और दिन प्रतिदिन यानी कि साल दर साल इसकी ऊंचाई बढ़ती जा रही है। अब कुछ बताया जा रहा है कि अड़तालीस पचास मीटर हो चुकी है इसकी हाइट। ओके, लेकिन एनसीईआरटी बुक्स में अभी चेंज नहीं हुआ है तो हम यही पढ़ेंगे। 8848 मीटर ऊंची चोटी एवरेस्ट, जिसको नेपाली नाम यानी कि नेपाल में इसको क्या कहा जाता है, सागरमाथा कहा जाता है। तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि एवरेस्ट को यानी कि माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है, तो नेपाल में सागरमाथा के नाम से जाना जाता है। पर कदम रखा, 43 मिनट वहां रही और वह विश्व की पांचवी महिला बनी जो एवरेस्ट पर गई। ध्यान रखिएगा, विश्व की कौन सी बनी थी, ये आपकी पांचवी महिला बनी थी और भारत की पहली महिला बनी थी। अगर आपसे पूछा जाए कि बछेंद्री पाल विश्व की कौन सी महिला है जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी, तो पांचवें नंबर की महिला है और भारत की पहले नंबर की। जैसे कि बछेंद्री पाल एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला है और इनके गुरु कौन थे, तो ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह गुरु थे इनके। ओके, इसी के अनुसार नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग, ये आपसे पूछ लिया जाता है कहाँ पर है आपका ये इंस्टीट्यूट, तो ये उत्तरकाशी में ही स्थित है। आपके माउंटेनियरिंग करने के लिए आपको ये ट्रेनिंग यानी कि प्रशिक्षण देता है। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे तो ध्यान रखिए, काफ़ी बार पूछा जा चुका है ये आपका। नेक्स्ट है आपका लेफ्टिनेंट कमांडर, ध्यान रखिएगा काफ़ी ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि लेफ्टिक लेफ्टिनेंट कमांडर जो वहीद है, यहाँ पर हल्का सा मिसप्रिंट है दोबारा, तो लेफ्टिनेंट आपको नाम बता देता हूँ, लेफ्टिनेंट कमांडर वहीद प्रिजा, जो कि आपकी एक भारतीय क्या है नौसेना की डॉक्टर है। वह नौसेना के समुद्री जहाज पर काम करने वाली गुनी चुनी महिलाओं में से एक है। यह पहली महिला है जिन्होंने एक पूरी परेड की कमान संभाली है। ध्यान रखिएगा, पूरी परेड जो कि पूरे 36 निर्देश दिए जाते हैं एक परेड के अंदर, उस पूरी परेड को संभालने वाली ये पहली महिलाएं थी आपकी गुनी चुनियों में से। ओके, यह जम्मू कश्मीर में एक जगह है रजौरी, राजौरी जिले की थाना मंडी नाम से बहुत छोटे गांव की है ये, और स्कूल के समय कैंपों में भी जाती थी और पहाड़ों पर भी चढ़ती थी। ओपन ध्यान रखिएगा, यहाँ पर साफ साफ इनके बारे में कुछ बोला जा रहा है, कुछ बताया जा रहा है जैसे बचपन की कहानी, और गर्ल गाइड भी थी ये। ओके, नौसेना के जहाज पर अस्पताल होता है तथा फर्स्ट एड भी दी जाती है। जब परेड होती है तो लीडर के पीछे चार टुकड़ियां चलती है। पूरे परेड में 36 निर्देश देने होते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया ये पहली महिलाएं थी लेफ्टिनेंट कमांडर वहीद प्रिजा, जिन्होंने भारतीय नौसेना में क्या थी, डॉक्टर। पूरी की पूरी एक परेड की कमाल संभाली थी जिसमें कितने निर्देश दिए जाते हैं, आपके लीडर के पीछे चार टुकड़ियाँ चलती हैं जिसमें छत्तीस निर्देश दिए जाते हैं। तो प्रिज्मा एक त्रिकोण कांच होता है जो कि सात रंग दिखते हैं। एक उसमें प्रिज्मा एक तरीके से त्रिकोण हो सकता है, आपने मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा, तो उसमें कितने त्रिकोण होते हैं आपके, वो आपके त्रिकोणा कांच की तरह होता है जिसमें अलग-अलग सात रंग दिखाई देते हैं। ओके, और इसी से रिलेटेड कुछ और क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, जैसे कि कफ परेड जो होता है वो कहाँ पर है, तो वो आपका मुंबई में है। या फिर कुछ इंपॉर्टेंट बांध या फिर मैदानों के नाम से जाने जा सकते हैं, जैसे कि वाई एम सी ए कहाँ पर मैदान है, तो ये बांद्रा में है आपका। एन ए एस जिम कहाँ पर है, तो नासिक में है। नूर खां बास्केटबॉल के आपके कोच है जो कि मुंबई में है। इस प्रकार के कुछ अलग अलग पॉइंट्स हैं, आपको याद होने चाहिए, ध्यान होना चाहिए, एज ए पॉइंट ऑफ व्यू से आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो ये जो मेन मेन आपके छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, ये मैं आपको वन वर्ड अब जब करवाऊंगा आपके क्वेश्चंस, वो उसमें आपके सारे के सारे क्वेश्चन इंक्लूड करवा दूंगा, वहां पर जाकर आपका ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो यही कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे आपके चैप्टर फोर से, जो कि चमकते सितारे यानी कि rising stars. तो आज हमारा ये चैप्टर खत्म हो गया। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट चैप्टर की बात बात करेंगे, पांचवा जो कि है परिवार एवं मित्र के बारे में। ओके, तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।